हेलो सो कैसे आप लोग, मेरा नाम है अकराम और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यहाँ पे Xiaomi की तरफ से आने वाले सबसे अफोर्डेबल 5G smartphone के बारे में, जो इंडिया में जल्द ही लॉन्च होने वाला है। Xiaomi का Redmi Note 9 5G और Redmi Note 9 Pro 5G। हालांकि ये दो जो वेरिएंट है, दोनों का जो 4G variant था वो अप्रैल और मई महीने के अंदर मतलब लॉन्च हुआ था इंडिया के अंदर, जो कि एक काफ़ी अच्छा पैकेज है, काफ़ी अच्छा अफोर्डेबल smarpthone है। अगर आप भी ख़रीदना चाहो तो अभी ख़रीद सकते हो। लेकिन अगर आपको एक 5G smartphone चाहिए, 5G proof smartphone अगर आपको ख़रीदना है, क्योंकि इंडिया में जल्दी जो जियो है वो सबसे पहले 5G लेकर आने वाला है। तो यहाँ पे जो ये दो जो smarpthone है इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी जो है मतलब स्पेसिफिकेशन आपको देखने को मिलेगी। जो भी वीवो और टेना की वेबसाइट से जो भी मतलब रूमर्स सामने आई है, जो भी एक्सपेक्टेशन है इसकी प्राइस को लेकर और स्पेसिफिकेशन को लेकर, तो सब कुछ जो है मैं आपको डिटेल्स में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो में आप बने रहना, वीडियो को पूरा देखना, लास्ट तक देखना और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ आपकी तरफ से वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बात करते हैं Xiaomi के Redmi Note 9 5G के डिस्प्ले की। अगर मैं शुरुआत करूँ तो यहाँ पे आपको 6.53 इंच का full HD plus IPS LCD display जो है यहाँ पे देखने को मिलेगा। डिज़ाइन की अगर मैं बात करूँ तो आपको बैक पैनल पे आपको सर्कुलर यहाँ पे सेटअप देखने को मिलेगा, जो कि एक ट्रिपल कैमरा सेटअप होगा विथ एलईडी फ्लैश होगा। और सामने की साइड में आपको कोई भी नॉच वगैरह आपको देखने को नहीं मिलेगा, सिर्फ कॉर्नर पे आपको एक पंच होल सेल्फी कैमरा यहाँ पे देखने को मिल सकती है। डिज़ाइन काफ़ी शानदार है। हालांकि जो इंस्पायर है वो जो 4G variant जो इंस्पायर है उससे ही मतलब काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर है इसका डिज़ाइन, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे सर्कुलर आपको सेटअप यहाँ पे देखने को मिलेगा। थिकनेस की अगर मैं बात करूँ तो का, कल काफ़ी हद तक यहाँ पे नाइन एम एम थिकनेस आपको देखने को मिल सकती है, क्योंकि काफ़ी बड़ी बैटरी होने वाली है। यहाँ पे 5000 मिली एम्पियर की बैटरी देखने को मिल सकती है, जो 22.5 वोल्ट फास्ट चार्जिंग को जो है यहाँ पे सपोर्ट करेगा। यहाँ पे Note 9 5G वाला जो वेरिएंट है। ओके, और यहाँ पे मैं कैमरा की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, एक 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा और एक 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा और 2 मेगापिक्सल का यहाँ पे आपको मैक्रो लेंस या डेप्थ सेंसिंग कैमरा देखने को मिल सकता है। और यहाँ पे बात करूँ इसके प्रोसेसर के बारे में तो इस बार जो है यहाँ पे आपको मीडियाटेक का हीलियो जो 800 डायमेंसिटी वाला मतलब 800 यू डायमेंसिटी वाला प्रोसेसर यहाँ पे 5G जो प्रोसेसर है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और यहाँ पे फोर जी बी, सिक्स जी बी और एट जी बी रैम वाला वेरिएंट भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। अलग अलग स्टोरेज में sixty four G B, one twenty eight G B, two fifty six G B, तो यहाँ पे अलग अलग यहाँ पे आपको स्टोरेज यहाँ पे देखने को मिल सकती है। हालांकि फ़ोन काफ़ी अच्छा है, दिखने में भी काफ़ी अच्छा है, 5G आपका होगा, बैटरी बैकअप भी काफ़ी अच्छा यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा और कैमरा सेटअप भी काफ़ी अच्छा यहाँ पे दिया हुआ है। प्राइस की अगर मैं बात करूँ, जो चाइनीज़ प्राइस जो यहाँ पे सामने आई है वन थाउजेंड वाई एन वाई, मतलब चाइनीज़ करेंसी के हिसाब से 1000, तो मतलब Indian Price के हिसाब से यहाँ पे लगभग 11,000 के आसपास जो है यहाँ पे इसकी प्राइस हो सकती है।
अब मैं यहाँ पे बात करता हूँ जो Xiaomi का Redmi Note 9 Pro 5G variant है। तो 5G वेरिएंट का जो डिस्प्ले की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको 6.67 इंच का full HD plus IPS LCD display जो है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छा डिस्प्ले है, काफ़ी बढ़िया डिस्प्ले है। हालांकि एमोलेड होता तो काफ़ी बढ़िया होता, लेकिन आपको पता ही होगा Xiaomi और Redmi ज़्यादातर एमोलेड डिस्प्ले का जो है यहाँ पे इस्तेमाल नहीं करते, क्योंकि वो काफ़ी अफोर्डेबल स्मार्टफोन बनाते हैं और स्पेसिफिकेशन काफ़ी भर भर के यहाँ पे देखने को मिलती है। तो इसके अंदर भी आपको कोई भी मतलब आपको जो मतलब एमोलेड डिस्प्ले है वो आपको देखने को नहीं मिलेगा। शायद आपको यहाँ पे रिफ्रेश रेट आपको ज़्यादा यहाँ पे देखने को मिल सकता है। इसके डिज़ाइन की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे भी आपको सामने की साइड में सेंटर के टॉप में आपको एक पंच होल, छोटा सा मतलब पंच होल सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। और जो पीछे का जो बैक सेटअप है, जो भी मतलब डिज़ाइन दी गई है वो काफ़ी हद तक जो पोको का एक्स थ्री है सेम वैसा ही आपको कैमरा सेटअप यहाँ पे देखने को मिलता है। लेकिन इसके अंदर प्रो वर्जन के अंदर आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा और ऐसी एक्सपेक्टेशन है। इसके अंदर आपको जो मतलब कैमरा मिलेगा, जो मेन कैमरा होगा वो 108 मेगापिक्सल का मेन कैमरा देखने को मिलेगा, जो कि मतलब Redmi का पहला ऐसा स्मार्टफोन होगा जिसके अंदर आपको 108 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल सकता है। साथ में एक 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा, साथ में 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस और 2 मेगापिक्सल का एक डेप्थ सेंसिंग कैमरा देखने को मिल सकता है। और मैं एक चीज़ तो भूल गया, जो Redmi Note 9 5G होगा उसके अंदर आपको शायद 13 या 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल सकता है। और जो प्रो वर्जन होगा उसके अंदर आपको 16 या 20 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। और ये जो Note 9 Pro है इसके प्रोसेसर के बारे में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको Qualcomm का नया एक प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जो कि एक लेटेस्ट प्रोसेसर है, Qualcomm Snapdragon 750G, जो एक 8 नैनोमीटर प्रोसेसर है। तो ये प्रोसेसर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा Redmi Note 9 Pro 5G के अंदर, जो कि काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है, काफ़ी फास्ट जो यहाँ पे काम करेगा, प्रीवियस वर्जन से काफ़ी फास्ट होगा। साथ में आपको six G B, eight G B, twelve G B तक का भी जो है यहाँ पे रैम आपको देखने को मिल सकता है। और स्टोरेज आपको सिक्सटी फोर, वन ट्वेंटी एट या to fifty six G B आपको देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पे मैं इसके बैटरी की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे शायद 4850 मिलीएम्पियर की बैटरी देखने को मिल सकती है, जो 33 वोल्ट फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करेगा। दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको जो है आपको USB टाइप सी आपको देखने को मिलेगा। दोनों ही स्मार्टफोन के प्रोटेक्शन के लिए डिस्प्ले की तो कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का आपको शायद 5 या 6 का प्रोटेक्शन आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे मैं प्रो वर्जन के प्राइस के बारे में अगर मैं बात करूँ तो चाइनीज़ करेंसी के हिसाब से डेढ़ हज़ार मतलब इंडियन रुपीस में कन्वर्ट किया जाए तो सोलह हज़ार या सत्रह हज़ार के बीच में आपको ये प्रो वर्जन देखने को मिल सकता है। और यहाँ पे जो मतलब Note 9 5G है, Note 9 5G है, जो मतलब ग्यारह हज़ार के आसपास अगर होता है तो ये सबसे मतलब अफोर्डेबल 5G smartphone होगा। और यहाँ पे प्रो वर्जन अगर मतलब काफ़ी कम प्राइस में सोलह सत्रह हज़ार रुपये के आसपास जो है यहाँ पे लॉन्च होगा, मतलब ये पहला ऐसा phone होगा जो कि काफ़ी 5G सस्ता भी होगा और काफ़ी मतलब बढ़िया कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। लेकिन हाँ, प्राइस के हिसाब से आपको 108 मेगापिक्सल मिलेगा, इतना बढ़िया फीचर मिलेगा, 5G Ready होगा, तो ये काफ़ी अच्छा सौदा है। तो आप बताइए आपकी क्या राय है ये दोनों स्मार्टफोन के बारे में और आपको क्या-क्या मतलब एक्सपेक्टेशन थी और क्या-क्या होने वाला है। तो आपके मन में या आपके जहन में क्या-क्या सवाल है तो वो भी आप नीचे कमेंट करके मुझसे पूछ सकती हो। और कोई भी मतलब स्मार्टफोन अगर आपको ख़रीदना है, आपका बजट के हिसाब से अगर आप जानना चाहते हो गेमिंग के लिए, कैमरा के लिए, तो आप नीचे कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो और मैं आपके कमेंट का जवाब जल्द से जल्द देने की पूरी कोशिश करूंगा। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करना और हमारे चैनल में अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को इनेबल कर देना। Thank you for watching and stay connected.